Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं बहुत दिनों के बाद एक वीडियो शेयर कर रही हूँ जिसमें मैंने बनाया है Chawal k aate की एकदम सॉफ्ट सी रोटी और ये मूंगफली का Thecha है जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो सबसे पहले Thecha बनाएंगे। इसके लिए कढ़ाई में मैंने एक चम्मच के जितना रिफाइंड ऑयल ऐड किया और आधा कप ये मूंगफली है। जब मूंगफली थोड़ा सा भुन जाए तो उसमें ऐड कर देंगे अदरक, लहसुन और मिर्च। ये सारी चीज़ें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करिएगा। आप चाहे तो लहसुन स्किप कर सकते हैं। और ये सारी चीज़ों को एक से दो मिनट तक लो फ्लेम पे अच्छे से भून लेना है। जब ये सारी चीज़ें थोड़ी सी भुन जाए तो ऐसे साइड कर देंगे और बीच में तेल में थोड़ा सा जीरा डालेंगे। तो जीरा हमें बहुत पकाना मतलब काला नहीं करना है, इसलिए जीरा को इस स्टेज पे ऐड करना है। फिर ऐड कर देंगे पाँच से छः करी पत्ते और थोड़ी सी हींग। तो बस ये सारी चीज़ें ऐड करके सब कुछ पकने तक अच्छे से भून लेंगे लो फ्लेम पे। जब मूंगफली, मिर्च सब कुछ अच्छे से पक जाए तो उसके बाद ऐड कर देंगे एक बड़ा सा कटा हुआ प्याज। तो प्याज को मैंने पहले ही ऐसे लंबे लंबे पीसेस में कट करके रख लिया था। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। फिर प्याज को पकने के लिए टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर देंगे। और यहाँ पे प्याज को हमें बहुत नहीं पकाना है, बस ये कलर देख सकते हैं आप, एक से दो मिनट लगते हैं पकने में। बस इतना पकाना है। गैस को बंद कर दिया मैंने। जब ये ठंडा हो जाए तो इसे मिक्सी में पीस के इसका Thecha बना लेंगे। और यहाँ पे साइड में मैंने एक पैन रखा है, तो ये दूध और पानी को मिक्स करके रख लिया था मैंने, आधा दूध और आधा पानी है। इसको रखेंगे गरम करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने दो कटोरी के जितना दूध और पानी का मिक्सचर डाला है। थोड़ी सी घी डालेंगे उसमें और फिर उसमें जब ये अच्छे से गर्म होने लगे तो इसमें डाल देंगे एक कप के जितना आटा, चावल का आटा ये। तो इसका मेज़रमेंट ये है कि जितना चावल का आटा रहेगा उसका डबल पानी रहेगा। आप चाहे तो सिर्फ पानी से भी बना सकते हैं, मैंने पानी और दूध को थोड़ा मिक्स करके बनाया है। तो बस इसे लो फ्लेम पे अच्छे से मिक्स करते हुए सारी चीज़ों को मिला लेना है और उसके बाद रख देंगे इसे ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडा हो जाए तो इसका हमें एक डो बना लेना है। और ये देख सकते हैं Thecha का मिक्सचर अच्छे से तैयार हो गया है। और ये आटा मैंने लगा के रख लिया था, एकदम अच्छा सा सॉफ्ट सा आटा बन के रेडी हो गया है। अब बनाएंगे Thecha. तो इसमें मैंने एक थोड़ा सा इमली का पानी ऐड किया है। ये इसमें ऐड नहीं किया जाता है, लेकिन आप करेंगे तो इससे इसका टेस्ट अच्छा आएगा। और खूब सारा धनिया का पत्ती और इसे पल्स मोड में दो तीन बार चलाते हुए अच्छे से पीस लेंगे तो आप ये बहुत ही टेस्टी सा Thecha बना के रेडी कर सकते हैं। इसका टेक्सचर देख सकते हैं आप, ऐसा होना चाहिए। कुछ भी बहुत महीन नहीं पीसना है, एकदम ऐसा दरदरा सा रहना चाहिए।
अब बनाएँगे Chawal Ki Roti. तो मैंने Chawal Ki Roti को नॉर्मल रोटी की तरह बेल लिया है और इसे तीन से चार बार उलट पलट के अच्छे से सेक लेना है। और ये बहुत ही सॉफ्ट सी, अच्छी सी रोटी बनके फुली फुली तैयार हो जाती है। और ये इसका कॉम्बिनेशन इतना अच्छा है कि सब हर कोई को पसंद आता है, बहुत ही अच्छा है। और अगर आप ये वीडियो आज देख रहे हैं, मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, आप मेरे वीडियोस कहाँ से देख रहे हैं। मुझे फेसबुक और इंस्टा पे फॉलो करिएगा, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। Thank you so much for watching my videos. Thank you, bye bye.